हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। Financial With Gopi Krishna में आपका स्वागत है, जिसमें होती है mutual fund की बात आपके साथ हिंदी में। आज हम चर्चा करेंगे, चर्चा क्या एक तरह से कंपेयर करेंगे कि एट्टी सी में जो इन्वेस्टमेंट होते हैं उसमें किसमें ज़्यादा फ़ायदा रहता है और किन किन सेक्टर से किस किस उसमें हम निवेश कर सकते हैं कि जिससे आयकर की बचत की जा सकती है। एट्टी सी का मतलब होता है कि एक गवर्नमेंट ने एक प्रोविज़न कर रखा है कि जितने भी लोग टैक्स पेयर्स हैं एट्टी सी में इन्वेस्टमेंट करके, एट्टी सी एक सेक्शन है कि जिसके अंदर मैक्सिमम जो है डेढ़ लाख रुपए तक का इन्वेस्टमेंट किया जा सकता है, जो कि ग्रॉस सैलरी में से टोटल माइनस किया हो जाता है। अब इसमें कहाँ कहाँ किया जा सकता है? एक तो आप जो है जो आपके बच्चों की फीस जाती है वो हो जाता है। हाउसिंग लोन अगर मान लीजिए आपने ले रखा है कहीं से भी, तो उसका जो प्रिंसिपल जा रहा है, लोन में दो पार्ट होते हैं, एक तो इंटरेस्ट का और दूसरा प्रिंसिपल का। अगर मान लीजिए आप दस हज़ार रुपये की ईएमआई दे रहे हैं अपनी, तो उसमें हो सकता है छः हज़ार रुपये ब्याज का जा रहा हो और चार हज़ार रुपये प्रिंसिपल। तो चार हज़ार रुपये जो प्रिंसिपल है यानी कि अड़तालीस हज़ार रुपये साल का। ये मैं सिर्फ एग्जाम्पल ले रहा हूँ, ऐसा नहीं कि यही हो, इस एग्जाम्पल ले रहा हूँ, इसमें आप कंफ्यूज ना हो, जो आपका एक्चुअल हो उसको काउंट करिएगा। तो जो प्रिंसिपल होता है वो एट्टी सी में आ जाएगा, बच्चों की फीस आ जाएगी। इसके अलावा अगर मान लीजिए आप किसी इंश्योरेंस का प्रीमियम पे कर रहे हैं जिसका कि सम एश्योर्ड जो है, जो प्रीमियम आप ईयरली दे रहे हैं उसका दस गुने से ज़्यादा है, तो उसका प्रीमियम जो है वो भी इसमें इंक्लूड हो जाएगा। एनएससी आपने पोस्ट ऑफिस से ले रखी है वो भी आ जाएंगी। बैंक में पाँच साल के ऊपर जो है शेड्यूल या कमर्शियल बैंक में जो है पाँच साल के ऊपर टैक्स सेविंग के लिए अपना इन्वेस्टमेंट कर रखा है वो भी आ जाएगा। mutual fund की एक बहुत ही आकर्षक स्कीम है ELSS, equity link saving schemes, उसमें जो आप जमा करेंगे वो भी आ जाएगा। और इसके अलावा एक mutual fund में रिटायरमेंट फंड्स भी होते हैं, वो भी इसी के अंतर्गत उसमें जो आपका साल भर में जमा होता आ जाएगा। इस पे चर्चा करेंगे। तो देखिए, जो आप बैंक में डिपॉजिट करते हैं पाँच साल के लिए, उसमें जो ब्याज आता है वो टोटल आपका टैक्सेबल होता है। जो आप इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं तब तो वो एग्जेम्प्ट होगा, जो अमाउंट आपने इन्वेस्ट किया वो तो एग्जेम्प्ट होगा, लेकिन जो टैक्स आएगा वो आपकी नॉर्मल इनकम में ऐड हो जाएगा। इसी तरह से एनएससी का इंटरेस्ट, एनएससी का इंटरेस्ट जितना भी आपके पास वो एक्रूअल बेसिस पे आता है, जितना इंटरेस्ट मिलेगा वो आपके एट्टी सी में तो आ जाएगा, लेकिन पहले अदर्स इनकम में जुड़ेगा, उसके बाद एट्टी सी में इन्वेस्टमेंट में भी आप ले सकते हैं। अगर मान लीजिए आपने दस लाख की एनएससी कर रखी है पहले से, साल भर में उसका जो है साठ हज़ार रुपये ब्याज आया है, वो साठ हज़ार रुपये ब्याज तो पहले आपकी नॉर्मल इनकम में ऐड हो जाएगा, फिर साठ हज़ार रुपये एट्टी सी में जुड़ जाएगा। अगर मान लीजिए सभी स्रोतों से आपका एट्टी सी में इन्वेस्टमेंट दो लाख रुपए हो रहा, तो ऐसा नहीं कि आपको एनएससी इंटरेस्ट साठ हज़ार रुपये छूट, मैक्सिमम डेढ़ लाख रुपए ही इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं एट्टी सी में।
इसके अलावा एनएससी हो गया आपका, एनएससी का इंटरेस्ट टैक्सेबल है। बच्चों की फीस है वो पूरी की पूरी माइनस हो जाएगी, क्योंकि वो आपकी इनकम में नहीं जाएगी, वो तो आप अपनी इनकम में से दे रहे हैं। इसी तरह से आप जो है जो पीपीएफ में, जो कि बहुत ही आकर्षक जितने भी सीनियर सिटीजन्स या पहले के लोग हैं इसमें इन्वेस्टमेंट करते हैं, इसमें ट्रिपल ई का फार्मूला लागू होता है, एग्जम्प्ट एग्जम्प्ट एग्जम्प्ट। जब आप इन्वेस्टमेंट करेंगे वो भी एग्जम्प्ट है, जो आपको इंटरेस्ट मिलेगा वो भी एग्जम्प्ट है, और जब आपको रिटर्न, जब आप पैसा अपना निकालेंगे वो भी एग्जम्प्ट है। लेकिन पीपीएफ का एक सबसे बड़ा चाहे दोष कहिए या सबसे बड़ी समस्या कहिए कि इसमें लिक्विडिटी की क्राइसिस होती, यानी जब आप चाहें तब पैसा नहीं निकाल सकते। पंद्रह साल के लिए पीपीएफ होता है, मैक्सिमम डेढ़ लाख रुपए आप इन्वेस्ट कर सकते हैं। इसके अलावा हाँ, ये अलग की है कि बीच में अगर मान लीजिए आप चाहें तो सात साल जब आपके पूरे हो गए, सातवें साल जो चौथे साल तक को का जो बैलेंस था उसका फिफ्टी परसेंट आप विड्रॉल कर सकते हैं। तीसरा जो मैंने बताया सबसे आकर्षक mutual fund की स्कीम ईएलएसएस, उसमें आप तीन साल बाद ही पैसा निकाल सकते हैं। जहां तीन साल पूरे हो जाए जितने पैसे के वो पैसा आप विड्रा कर सकते हैं। इसमें ईईटी लागू होता है, यानी कि जब आप इन्वेस्टमेंट करेंगे वो आपका जो है एग्जम्प्ट होगा। कैपिटल गेन, इसमें जो है इंटरेस्ट मिलता नहीं, कैपिटल गेन होता है, और तीन साल से ज़्यादा इन्वेस्टमेंट है, लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन होगा। एक लाख रुपए तक का अगर कैपिटल गेन हो रहा तो वो एग्जम्प्ट होगा। जब आप पैसा निकालेंगे तो वो जो है खाली कैपिटल गेन जो होगा उस पर जो है टैक्स देना होगा, एक लाख माइनस करने के बाद, और उस टोटल जो है टेन परसेंट के हिसाब से टैक्स देना होगा। Long term capital gain equity से हो रहा है, इसलिए आपको टेन परसेंट ही टैक्स देना होगा। अगर मान लीजिए आपने लगाया एक लाख रुपए, दस साल बाद उसकी वैल्यू दस लाख रुपए हो रही है, तो आपका कैपिटल गेन हुआ दस लाख माइनस एक लाख, यानी कि नौ लाख रुपए। उसमें जो एक लाख रुपए एग्जम्प्ट है उसको और माइनस कर दीजिए, बचा आठ लाख रुपए। आठ लाख पे ही आपको टेन परसेंट के हिसाब से यानी कि अस्सी हज़ार रुपये टैक्स देना है, ना कि ये कैपिटल गेन आपकी इनकम में ऐड होगा। कि आप थर्टी परसेंट के टैक्स स्लैब में चले जाएँ, ऐसा नहीं होगा। ये इसका एक बेनिफिट है। अब चूँकि ईएलएसएस जो है mutual fund की स्कीम है तो इसमें रिटर्न अच्छे आते हैं, तो आज हम कंपेयर करेंगे कि जो है mutual fund और पीपीएफ, ईएलएसएस और पीपीएफ में दोनों में से क्या बेटर है, किसमें हमारा ज़्यादा फायदा होगा, इस पे चर्चा करेंगे। पंद्रह साल के लिए हम दोनों मानते हैं। अगर आप पंद्रह साल के लिए पीपीएफ में डेढ़ लाख रुपए मैक्सिमम लगा सकते हैं, यानी मंथली आप डेढ़ लाख उसको डिवाइड कर लीजिए, साढ़े बारह हज़ार रुपये हर महीने एक पर्टिकुलर डेट में sip की तरह ही जमा करना शुरू कर दें।
और इसका पीपीएफ का इंटरेस्ट हम मान रहे हैं कि आठ परसेंट, जो कि साढ़े सात से लेके जैसे वर्तमान समय में एट पॉइंट वन परसेंट चल रहा है, कभी नीचे भी चला जाता है, तो एवरेज हम मान के चलते हैं आठ परसेंट की रिटर्न पीपीएफ देगा ही देगा इंटरेस्ट। कम ज़्यादा हो चुक हो सकता है, वो अलग की बात है, क्योंकि हम सिर्फ कंपेयर कर रहे हैं कि किस में लगाना हमारे लिए फ़ायदा फ़ायदेमंद रहेगा। हम पंद्रह साल तक पैसा जमा करते हैं, टोटल मेरा जमा होगा जा कर के बाईस लाख पचास हज़ार रुपये। पंद्रह साल में टोटल बाईस लाख पचास हज़ार रुपये जमा होगा और इसकी वैल्यू हमारी होगी जा कर के आठ परसेंट के हिसाब से टोटल हमारा पैसा हो जाएगा चालीस लाख रुपये, बयालीस लाख पचास हज़ार रुपये। हमने जमा किया बाईस लाख पचास हज़ार रुपये और हमको मिल रहा बयालीस लाख पचास हज़ार रुपये, यानी कि मेरे पास बीस लाख रुपए आ रहे हैं जो कि टोटल टैक्स फ्री होंगे। जो आज का टैक्स का अपने यहाँ रूल्स है उसके हिसाब से टैक्स फ्री होंगे। इसी तरह से हम ईएलएसएस में भी साढ़े बारह हज़ार रुपये की sip शुरू कर देते हैं, अगले पंद्रह साल तक जमा होगा और उसमें भी mutual fund का जो मॉडरेट रिटर्न हम बारह परसेंट ही एज्यूम कर रहे हैं, इससे ज़्यादा नहीं मान रहे हैं, जबकि उसमें पंद्रह परसेंट बीस परसेंट तक आते हैं, लेकिन मैं बारह परसेंट ही मान रहा हूँ। तो बारह परसेंट के हिसाब से जमा वही आपको होगा बाईस लाख पचास हज़ार रुपये। पैसा हमको वापस मिलेगा जा कर के उनसठ लाख पचास हज़ार, fifty nine lakhs fifty thousand, यानी कि मेरा कैपिटल गेन होगा जा कर के नियर अबाउट कितना हो रहा है सैंतीस लाख पचास हज़ार रुपये, या सैंतीस लाख रुपए। उसमें हमको बीस लाख रुपए मिल रहे थे, इधर सैंतीस लाख रुपए मिल रहे हैं। अब जरा सा सैंतीस लाख रुपए पे टैक्स भी देख लीजिए। सैंतीस लाख जो कैपिटल गेन हुआ है उसमें से तो एक लाख रुपए माइनस कर दीजिए। आज के टैक्सेशन के अनुसार आपको एक लाख कैपिटल गेन पे कोई भी टैक्स नहीं देना, बचेगा छत्तीस लाख रुपए। छत्तीस लाख का आप टेन परसेंट निकाल लीजिए, तीन लाख साठ हज़ार रुपये। एजुकेशन सेस वगैरह मान लीजिए हम पूरा मान लेते हैं चार लाख रुपए, तो सैंतीस लाख में से आप चार लाख रुपए निकाल दीजिए, तब भी आपके पास तैंतीस लाख रुपए बचेगा जा करके, यानी कि ग्यारह लाख रुपए जो कि हमको पीपीएफ से रिटर्न मिल रहा उससे ग्यारह लाख रुपए ज़्यादा ईएलएसएस में रिटर्न मिल रहा है। ईएलएसएस में एक आपको बेनिफिट्स और भी मिल जाएगा कि जैसे पीपीएफ में जो है आप अगर तीसरे चौथे साल चाहें तो पैसा नहीं विड्रा कर सकते हैं, लेकिन ईएलएसएस में जितने अमाउंट का तीन साल पूरा होता जाए उसका पैसा आप विड्रा भी कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए आपने sip आज शुरू की साढ़े बारह हज़ार रुपये की, चार साल बाद आपके पास लग रहा है कि हमारे पास इतने ज़्यादा एक्सपेंसेस बढ़ चुके हैं, हम एट्टी सी में नहीं कर सकते हैं, तो जो आपने पहले लगाया था साढ़े बारह हज़ार के हिसाब से अपना एस डब्ल्यू पी लगा दीजिए। S W P means systematic withdrawal plan, जो पैसा आपके अकाउंट में आता रहेगा और sip के द्वारा जाता रहेगा। तो इस तरह से आप अपना जो है टैक्स एट्टी सी में इन्वेस्टमेंट भी कर सकते हैं, आपका कैपिटल कैपिटल में एप्रिसिएशन भी होगा, यानी आपके पास जो है वेल्थ क्रिएट भी होगी। तो देखा जाए वर्तमान समय में सबसे अच्छा जो है इन्वेस्टमेंट का ऑप्शन जो है ईएलएसएस भी है। सभी लोगों को चाहे जिस टैक्स स्लैब में आ रहे हों उनको ईएलएसएस में ज़रूर इन्वेस्टमेंट करना चाहिए। और जो रिटायरमेंट फंड है, सिचुएशन ओरिएंटेड फंड है, उसमें भी लगाइए। उसमें पाँच साल क्लॉकिंग होता है, लेकिन पाँच साल को ना मान करके जो आपका रिटायरमेंट जितना टाइम शेष बचा है उसके हिसाब से करिएगा। उससे भी आपके पास एक तो पेंशन यानी कि रिटायरमेंट के बाद आपके पास एक पैसा आना शुरू हो जाएगा, रेगुलर इनकम, पैसिव इनकम जो आपके पास आएगी उसको बोल सकते हैं, क्योंकि उस समय आपका पैसा ही पैसे के लिए कमा रहा होगा, आप नहीं कर रहे होंगे क्योंकि आप तो वो पैसा लगा करके एक जगह सुरक्षित छोड़ देंगे। तो आज हमने ये तुलनात्मक अध्ययन किया, चर्चा की कि जो है ईएलएसएस और पीपीएफ में क्या बेटर है। ऐसा भी नहीं कि आप सारा का सारा ईएलएसएस में शुरू कर दें और कहें कि पीपीएफ में हम पैसा नहीं लगाएंगे। पीपीएफ के भी अपने कुछ फ़ायदे होते हैं, लेकिन हमको जहां ज़्यादा फ़ायदा होगा हम वहां पे पैसा लगाएंगे, वेल्थ क्रिएट करनी है। तो इसलिए जो है आप इसमें इन दोनों को देख सकते हैं। जो लोग हमारा चैनल देख रहे हैं और अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को प्रमोट करने के लिए वो लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लें। और वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। शेयर करें, लाइक करें। नमस्कार।